हलो अब्रीवन वेलकम टू इंग्लिश बाबा चैनल और आज आपके लिए लेके आया हूँ एपिसोड नमबर टू शायरी बाबा तो यह है हमारा एपिसोड नमबर टू हमारे पास एक और शायरी आई है लेकिन उससे पहले कुछ कंफेशन है जो हमने पुराना वीडियो बनाया था उसमें मैंने थैंक यू बोला था लक्ष्टो क्योंकि लक्ष्ट ने मुझे को वाट्सेप पे भेजी थी लक्ष्ट मेरा एक्चिली पुराना स्टूडेंटर राजस्थान से लेकिन उसके बाद जो कंट्रोवर्सी हुई वो यह हुई कि एक बच्चा है हरशित शर्मा उसने कहा सर ये शायरी लक्ष्की नहीं है मेरी है फिर उस बच्चे ने मुझे स्क्रीन शॉट बेजा कि देखो सर आपका ये वीडियो आने से पहले मैंने उस पर्टिकुलर वीडियो के नीचे मैंने कॉमेंट किया था तो मैं अपने सारे वीवर्स को ये चीज़ क्लियर करना चाहता हूं देखो यार जिस बच्चे का क्रेडिट है उसे ही मिलना चाहिए तो वो जो क्रेडिट है भाईया वो हरशित शर्मा का है लक्ष का नहीं है हाला कि लक्ष ने ये नहीं का था मुझे कि उसने वो खुद लिखा है अब बात जाते हैं दूसरी शायरी की बशायर तो चलो शुरू करता हूं तो जो शायरी है वो लिखी है या आई है शुशांत की तरफ से अब भाईया कोई दूसरा कॉपी राइट मन दे देना के सजी ये ता मैंने लिखी है तो शायरी सुनाने से पहले तुमसे एक बात पूछना च सुनो और वावा कर देना यारो सोता हूं ताज महल में वह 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 सोता हूं ताज महल में लगाता हूं तकिया वह क्या बात है क्या बात है ताज महल इसका है क्या ताज महल में तकिया लगा रहे गद्धा अजवन ने गद्धा नहीं लगाया हां तो शुशांत लिखते हैं सोता हूं ताज महल में लगाता हूं तकिया लखन सर की याद में बिताता हूं रतिया नहीं एक बाव बताओ मतलब मेरे प्यार में लॉड़े पागल हुए जाएंगे क्या इतने बुरे दिन आ गये का मेरे और भाईया सी ने तुम्हारी डेट सीड अनौंस कर दिये चार म में सोता हूं लगाता हूं तकिया और लखन सर की याद में बिताता हूं रतिया मेरे चकर में रतिया मत बिताओ तुम्हारे घरवालों का फोन आ जाएगा और हां एक चीज़ बताओ भाईया कैसे कैसे गाने आ रहे हैं आजकर अरे कैसे कैसे रह पा रहे है हनी सिंग का गान हूँ झूओ